So hello students, welcome back to my YouTube channel S V study classes nine three three five पर बच्चों। तो बच्चों आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करने वाले हैं Class 12th Chemistry को लेकर। Class 12th Chemistry चैप्टर आपका जो दूसरा है, चैप्टर पहला है, चैप्टर फर्स्ट है। वैसे तो अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर की, तो अगर हम बुक की पुरानी बुकों की बात करें तो हमारा जो चैप्टर है दूसरा चैप्टर था विलयन। लेकिन अगर हम बात करें आउट ऑफ सिलेबस, हमारा जो सिलेबस कम हो गया है, अब जो हमारा सिलेबस कम हुआ है उसके अकॉर्डिंग हमारा जो पहला चैप्टर था ठोल सॉलिड स्टेट, यानी कि ठोस अवस्था। कौन सा बच्चों? ठोस अवस्था। ठोस अवस्था जो चैप्टर था वो हटा दिया गया इस वर्ष, हमें नहीं पढ़ना है, ना ही उससे हमारे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएँगे। तो हम उस चैप्टर को हटा दें तो हमारा जो विलयन चैप्टर है पहला चैप्टर है। लेकिन इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करने वाले हैं, इस वीडियो का, इस चैप्टर का पार्ट 2 वीडियो ये हमारा होने वाला है। इससे पहले के पार्ट में हमने इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल को बात की थी और आज के इस वीडियो के अंतर्गत भी हम न्यूमेरिकल की ही बात करने वाले हैं। यानी कि अगर हम बात करें Class 12th Chemistry का solution, यानी कि विलयन जो चैप्टर है उसके न्यूमेरिकल का पार्ट 2 वीडियो आज के हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए इससे पहले हमने 5 न्यूमेरिकल को डिस्कस किया था। इससे फर्स्ट जो वीडियो था उसमें 5 न्यूमेरिकल को डिस्कस किया था और आप लोगों को मैंने बताया था कि न्यूमेरिकल आपको कैसे हल करना है ताकि आपको एग्जाम के अंदर पूरे नंबर मिल सके। हल करने का तरीका क्या होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया था। अगर आपको वो सारी चीज़ें देखनी है तो आप क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँगे, वहाँ पर आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को अवश्य देख लेना, क्योंकि वहाँ से आपका बेसिक क्लियर हो जाएगा कि हमको न्यूमेरिकल कैसे करना है। क्योंकि Chemistry के अंतर्गत बच्चे घबरा जाते हैं, लेकिन घबराना नहीं है। तो बच्चों देखिए हमारे पास पहला न्यूमेरिकल है, यानी कि अगर हम बात करें इस चैप्टर का 6 नंबर न्यूमेरिकल है। कह रहा है कि पाँच सौ M L N Y ten सांद्रता का विलयन बनाने के लिए, यानी कि पाँच सौ M L N Y ten सांद्रता का विलयन बनाने के लिए एन ए ओ एच की कितनी मात्रा की आवश्यकता होगी। यानी अगर हम बात करें पाँच सौ एम एल विलयन, पाँच सौ M L N Y ten सांद्रता का, यानी कि जो पाँच सौ एम एल है एन वाई टेन सांद्रता का हमें अगर विलयन बनाना है तो इसके लिए हमें एन ए ओ एच की कितनी मात्रा की आवश्यकता होगी। तो बच्चों मैंने आपको बताया जो एम एल दिया गया मतलब गिवन, आप यहाँ पर लिखेंगे गिवन हमें दिया गया, आयतन दिया गया, बी इक्वल टू दिया गया पाँच सौ एम एल, पाँच सौ एम एल दिया गया। एन इक्वल टू क्या दिया गया है, N equal to N by ten दिया गया, N equal to N by ten दिया गया। अगर इस एन को हम हटा दें तो इसके ऊपर बनी तो होगा, अगर एन को साइड में कर दें, ठीक है। कह रहा है इस विलयन में कितनी मात्रा की आवश्यकता होगी, यानी कि इसमें मात्रा पूछ रहा है, यानी कि इसका भार पूछ रहा है W is equal to question mark. लेकिन मैंने आपको सूत्र क्या बताया था, N is equal to W upon E into V.
ये जो बच्चों हमारा सूत्र है, इस सूत्र पे हमें न्यूमेरिकल लगाना है। अब हमें बात आती ई का मान क्या होना चाहिए, बी का मान तो हमारा ये है, लेकिन बच्चों यहाँ पर बी किसमें होनी चाहिए, लीटर में होनी चाहिए। यहाँ पर किसमें है, एम एल में। इसको अगर हम लीटर में चेंज करते हैं तो 50 डिवाइड बाई 1000, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था आपको लीटर एम एल से लीटर में कैसे चेंज करना। एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, पाँच से इसको काटेंगे, पाँच दूनी दस, यानी कि वन बाई ट्वेंटी हमारा बी का मान आ गया, वो आ गया लीटर में। ठीक है, अब हमें ई का मान चाहिए। ई का मान हम कैसे निकालेंगे, हम निकालेंगे एन ए ओ एच का अणुभार, एन ए ओ एच का अणुभार, एन ए ओ एच का अणुभार कितना होता है देखिए बच्चों, एन ए का होता है तेईस, ऑक्सीजन का होता है सोलह, हाइड्रोजन का होता है वन, इनको आप जोड़ेंगे तो आएगा फोर्टीन, छः तीन नौ एक दस, दो एक तीन एक चार, आएगा फोर्टीन। तो हमारा जो ई का मान आया बच्चों यहाँ पर, ई का मान वो आ गया फोर्टी। अब हम इस सूत्र में मान रख देंगे। देखिए एन का मान दिया गया वन बाई टेन, डब्लू हमसे पूछ रहा है, ई का मान हमें पता ही है कितना आया बच्चों फोर्टीन इंटू बी का मान पता है हमें वन बाई ट्वेंटी, ये वाला हमें रखना है। ठीक है, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल करते हैं, दो दूनी चार, इसको मैंने काट दिया, तो one by ten divide by W by two, यही तो बचा हमारे पास, नहीं बचा। अब इसकी तिरछा इस तरीके से हम गुणा कर देंगे इस तरीके से, तो ten W is equal to क्या हो जाएगा, डब्लू के साथ में दस, दो हो जाएगा, ten W is equal to two. अब हमें अगर डब्लू निकालना है, डब्लू is equal to क्या हो जाएगा, टू बाई टेन, दो से काटिए, दो इक्कन दो, दो पंचे दस, यानी कि आ गया वन बाई फाइव, आ गया नहीं आ गया, आ गया। अब हम क्या करेंगे, लगाएंगे दशमलव, यहाँ पर जीरो बढ़ा देंगे, पाँच दूनी दस यानी कि दशमलव दो, जो हमारा मान आया डब्लू का जीरो पॉइंट टू ग्राम, इतनी मात्रा हमें एन ओ एच की आवश्यकता पड़ेगी बच्चों। यही हमारा इसका आंसर है। समझ में आ गया न्यूमेरिकल? एक बार और समझ लीजिए। देखिए कह रहा था 500 सौ M L N Y ten सांद्रता का विलयन बनाने के लिए हमें कोई 500 सौ M L N Y ten सांद्रता का विलयन बनाना था, उसमें एन ओ एच की कितनी मात्रा की आवश्यकता पड़ेगी। हमने क्या किया, हमें दिया था बी इक्वल टू यानी कि एम एल में दिया था, इसको मैंने बच्चों लीटर में चेंज कर लिया। फिर हमें एन का मान वन बाई टेन मान लिया हमने, सो हमें दिया था एन हटाया, यहाँ पर वन बचा होगा, ठीक है, एन बाई टेन डब्ल्यू का मान हमें निकालना था, ई का मान हमने निकाल लिया, मान रखिए हमारा आंसर आ गया। ठीक है, इसी प्रकार से नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखिए, काफ़ी अच्छा न्यूमेरिकल है।
देखिए बच्चों नेक्स्ट न्यूमेरिकल है, उस विलयन की मोलरता यानी कि यम ज्ञात कीजिए जिसके साढ़े चार सौ यानी कि चार सौ पचास एम एल में एन ए ओ एच के पाँच ग्राम घुले हों। उस विलयन की मोलरता हमें ज्ञात करनी है जिसके 450 एम एल में एन ए ओ एच के पाँच ग्राम घुले हों। तो पहले हम नोट कर लेंगे हमें क्या दिया गया है, गिवन में क्या दिया गया है, बी इक्वल टू दिया गया है 450 एम एल। मैंने बताया आप इसको क्या करें, डायरेक्ट 450 डिवाइड बाई 1000, आप इसको एम एल से लीटर में चेंज कर लें, यानी कि आया पैंतालीस बटे सौ, आ गया नहीं आ गया, ठीक है, इतना आ गया। हमसे यम पूछ रहा है, अब एन ए ओ एच हमें दिया गया है। अब हम पहले आपको सूत्र बता देते हैं। इसका सूत्र होता है M is equal to W into M into V, ठीक है, ए स्मॉल एम है, मोलर द्रव्यमान हो सकता है। अगर आप चाहें तो इसको यहाँ पर ई भी लिख सकते हैं, ई का मान ही यम की जगह पे हमें रखना होगा बच्चों, ठीक है। चाहे तो यम लिखे चाहे तो ई लिखे। फिर आप कहेंगे सर पीछे वाला क्वेश्चन आ गया, सूत्र आ गया, तो आप कुछ भी चाहें, चाहें तो आप ऐसे लिख लें और चाहें आप ऐसे याद रखें, M is equal to E into V. बच्चों ये सूत्र कहीं पर आपको इसमें हंड्रेड भी मिल सकता है, सॉरी वन थाउजेंड से यानी कि एक हज़ार से आपको कहीं कहीं सूत्र में इसमें गुणा मिल सकती है। अब बच्चों एक हज़ार से गुणा जब मिलेगी, आपको करना कब पड़ेगा, जब हम बी को यहाँ पर डायरेक्ट चेंज नहीं करते हैं लीटर में, तब हमें एक हज़ार से गुणा करनी। जब हमने डायरेक्ट चेंज करके आते हैं तो हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जब आपने चेंज कर लिया तो उस एक हज़ार से आपका कोई मतलब नहीं है। आप अगर बुक में देखेंगे तो इस प्रकार से आपको मिलेगा, तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है बच्चों। अब देखिए, अब एम इजुकल टू क्या हो जाएगा, हमें डब्लू दिया गया है चार सौ पाँच ग्राम, यानी कि पाँच ग्राम दिया गया है। डब्लू का मान हमने पाँच रखा, ई का मान अगर हम एन ए ओ एच का अणुभार निकालते हैं, एन ए ओ एच का अणुभार कितना आया बच्चों, फोर्टीन आया। कैसे आया, पीछे हमने अभी निकाल के आपको बताया है, ए आया, यहीं से ऐसे ही निकाला जाएगा, ठीक है। तो इसका मान हमने रखा कितना, फोर्टीन इंटू बी का मान हमारे पास कितना आया, पैंतालीस बटे हंड्रेड, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दिया हमने, कोई प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, होनी भी नहीं चाहिए आप। इस दस को क्या करेंगे, मुंह पर ले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे, ये हो जाएगा पाँच दशामन पचास डिवाइड बाई चार इंटू फोर्टी फाइव, हो जाएगा नहीं हो जाएगा। जब हम इसको डिवाइड करेंगे पचास, फोर्टी फाइव इंटू फोर्टीन होता है वन एट्टीन, एक सौ अस्सी, एक जीरो से एक जीरो कर देंगे हम कैंसिल, यानी कि हमारे पास बचा पाँच बटे अठारह।
पाँच बजे अट्ठारह को हम भाग करेंगे, लगाएंगे दशमलव बढ़ाएंगे जीरो, लगाएंगे दशमलव बढ़ा देंगे जीरो। अब अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन, अठारह दूनी छत्तीस दो बार जाने दीजिए, क्योंकि जब हम पचास से छत्तीस निकालेंगे तो हमारे पास कितने बचेंगे, चार, एक चौदह, कितना बचे चौदह, एक जीरो बढ़ाया, सत्ते आठ, ठीक है। तो एम इक्वल टू कितना आ जाएगा, zero point two seven eight mole, ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से आपको न्यूमेरिकल को हल करना है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल क्या है, देखिए बड़ा इत्मीनान से ध्यान से समझ लीजिए। तो देखिए बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारा न्यूमेरिकल कह रहा है 20 ग्राम NaOH 5 ग्राम, 20 ग्राम NaOH 5 ग्राम विलायक में घोला है, घुला है, तो मोललता ज्ञान, मोललता की गणना करना है। हमें गिवन क्या दिया गया इसको नोट कर लेते हैं। हमें W का मान दिया गया है 20 ग्राम, आप, आप कहोगे 5 ग्राम ये भी दिया गया है, तो बच्चों यहाँ पर दिया गया है 5 ग्राम विलायक का भार, 5 ग्राम विलायक का भार है, विलायक का भार है बच्चों। यहाँ पर विलायक का भार होना किसमें चाहिए बच्चों, केजी में। अगर हम किलोग्राम में बनाएंगे तो इसमें 1000 से भाग करेंगे, सॉरी कटेगा नहीं, मैंने काट दिया। पाँच इक्कन पाँच दूनी दस, यानी कि एक बटे दो सौ किलोग्राम, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए हमसे मोललता यानी कि स्मॉल एम पूछ रहा है, क्वेश्चन मार्क। NaOH का आपको अणुभार मालूम है कितना होता है, NaOH का अणुभार 14 होता है, कई बार निकाल चुका, ठीक है। सूत्र हमें लगाना है small M is equal to W upon E into. अब बताइए, देखिए यहां पर चाहें तो आप वी मान लें या आप लिख लें विलायक का भार केजी में, विलायक का भार केजी में। अब देखिए क्या हो जाएगा बच्चों, जगह कम है, जल्दी से देखिए इधर, एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, twenty divide by fourteen into one by twenty, इतने तो आया चालीस। विलायक का भार केजी में कितना आया, इतना ही तो आया बच्चों, एक जीरो से एक जीरो कंसिडर, पाँच इक्कन पाँच चक्कू बीस, कितनी बार गया, चार पंचे बीस, पाँच बार गया। अब इसको पाँच को ले जाएंगे हम ऊपर, तो स्मॉल एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू फाइव, बीस पंचे सौ, यानी कि सौ मोल आ गया। मोललता जो आएगी वो हमारी सौ आ जाएगी बच्चों, मोल ना लिखें तब भी सही है। मोललता कितनी आ गई बच्चों हमारी सौ, ठीक है। ये न्यूमेरिकल समझ में आ गया आपको। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल, और आप इस पर स्टार लगा लीजिए।
Very most important numerical, आप इसको ध्यान से समझिए। देखिए क्या कह रहा है, किसी विलयन को, कोई विलयन है उसका पचा पच्चीस प्रतिशत यानी कि ट्वेंटी फाइव परसेंट विलयन का तीन सौ ग्राम तथा चालीस प्रतिशत विलयन का चार सौ ग्राम भारानुसार मिश्रित कर बनाया गया है। इनको मिश्रण करके बनाया गया है। परिणामी विलयन का भार हमें प्रतिशत ज्ञात करना है। परिणामी जो विलयन होगा इसका भार प्रतिशत ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करेंगे देखिए, समझिए इसको। देखिए बच्चों, सबसे पहली कंडीशन को हम हल करते हैं। पहली कंडीशन, विलयन को 25 प्रतिशत विलयन यानी कि 25 परसेंट देखिए विलयन है। अब इसमें विलायक भी होगा और विलय भी होगा, क्योंकि हमने पढ़ा था, पढ़ाया आपको था विलयन is equal to होता है विलय प्लस विलायक, पढ़ाया था। विलय जो होगा वो होता है कम और विलायक होता है ज़्यादा। विलयन की परिभाषा क्या होती है बच्चों, दो या दो से जब विलय और विलायक मिलकर किसी एक समांगी मिश्रण बनाते हैं तो उसे हम विलयन कहते हैं। ठीक है, अब हम पहली कंडीशन को हल करते हैं। देखिए हमें कह रहा है पच्चीस परसेंट कोई विलयन है, तो हम क्या लिखेंगे, हमने मान लिया पच्चीस परसेंट विलयन के, क्या किया हमने पच्चीस प्रतिशत विलयन के तीन सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम में तीन सौ ग्राम जो है इसमें हमें विलय की मात्रा को ज्ञात कर लेना है। विलय पदार्थ की मात्रा कैसे निकालेंगे, देखिएगा हमें 25% दिया गया है, परसेंट सदैव हंड्रेड में लेते हैं भाई, परसेंटेज किस में लेते हैं, हंड्रेड में लेते हैं, लेकिन कितने में है, 300 ग्राम में है भाई। इत, इतना परसेंट 300 ग्राम तथा 40 परसेंट का 400 ग्राम है, तो इसमें मिश्रित विलयन बनाया गया। तो 300 ग्राम का अगर हम इसमें विलय पदार्थ की मात्रा को निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, देखिए इस जीरो से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बचा कितना, पच्चीस गुणे तीन, पच्चीस गुणे तीन करेंगे सेवेंटी फाइव ग्राम आ जाएगा। तो बच्चों ये तो हमारी आ गई विलय की मात्रा, किसकी आ गई, विलय की मात्रा। एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन में हमसे कह रहा है चार सौ चालीस परसेंट का चार सौ ग्राम, यानी कि चालीस परसेंट विलयन के चार सौ ग्राम में विलय पदार्थ की मात्रा, इसमें कैसे निकालेंगे, चालीस निकालते किसमें, हंड्रेड में, इंटू कितने में निकालना है, चार सौ में, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार चक्कू सोलह, चालीस गुणे चार, चालीस गुणे चार इजुकल टू चार चक्कू सोलह, यानी कि एक सौ साठ ग्राम।
ये हमारा इसका विलेय आ गया। अब हम क्या करेंगे, ये विलेय आ गया, ये विलेय, यानी कि विलेय तो दोनों हैं, फर्स्ट विलेय ए आया, सेकंड विलेय ए आया, या फर्स्ट ए आया सेकंड ए आया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, विलेय का कुल भार, यानी कि इन दोनों विलयों को हम क्या करेंगे बच्चों, जोड़ लेंगे। विलेय पदार्थ, सॉरी विलेय पदार्थ लिख लीजिए, विलेय पदार्थ का कुल भार। अब विलेय पदार्थ का कुल भार कितना है, पहले का आया 75, दूसरे का आया 160, इनको जोड़ लेंगे। इनको जब जोड़ेंगे तो आ जाएगा 235 ग्राम, 235 ग्राम आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमने ये विलेय की मात्रा को तो निकाल लिया, अब हम क्या करेंगे, विलयन की मात्रा निकालेंगे, यानी कि टोटल हमारे पास विलयन कितना था, हमारे पास जो टोटल विलयन था उसका निकालेंगे। हम निकालेंगे परिणामी विलयन, परिणामी का कुल भार, परिणामी विलयन का कुल भार। जो हमारा परिणामी विलयन आएगा इसका कुल भार कितना हो जाएगा, पहला विलयन दिया है 300 प्लस दूसरा विलयन दिया गया है 400, क्योंकि 300 ग्राम और 400 ग्राम है, इक्वल टू आ गया 700 ग्राम, यानी कि टोटल विलयन हमारा कितना है बच्चों, 700 ग्राम है। अब देखिए हमें विलेय की मात्रा आ गई और विलयन की मात्रा आ गई, ये तो हमारी विलेय की मात्रा हो गई, कुल विलेय कितना था, ये तो हमारा हो गया कुल विलयन कितना है। अब हम विलायक की मात्रा आसानी से निकाल सकते हैं, और हम इसमें विलयन की हमें निकालना क्या है, विलेय पदार्थ की प्रतिशत मात्रा। हमें विलय विलायक से कोई मतलब नहीं है, हमें इसमें विलयन पदार्थ की प्रतिशत मात्रा निकालनी, तो हम निकालेंगे। देखिए हमारा आंसर आने वाला है बच्चों, लिखेंगे परिणामी विलयन में, परिणामी जो विलयन है इसमें विलेय जो हमने मिलाया गया है इस पदार्थ की, विलेय पदार्थ की प्रतिशत मात्रा, या हम कह सकते हैं प्रतिशत मात्रा लिखें या प्रतिशतता कह दें, प्रतिशतता इनमें कितने प्रतिशत है। देखिए अब देखिए हमें विलेय पदार्थ कितना है, 235 है, 235 है, है कितने में, कितने में 235 ग्राम है। हमारा टोटल विलयन था 700 ग्राम, यानी कि 700 ग्राम में 235 है, क्योंकि जब हम परसेंट निकालते हैं तो हमें साधारण सी बात उसमें 100 लेना ही पड़ेगा। 100 को लेंगे जब हम भाई, क्योंकि हंड्रेड लेंगे जब हम इसमें तब हमारे पास क्या आ जाएगा, क्योंकि सदैव हम हंड्रेड परसेंट में मानते हैं, कोई भी चीज़ है कितना भी दिया होगा उसको हंड्रेड परसेंट ही मानते हैं। अब हम क्या करेंगे, इन दो जीरो से दो जीरो को कैंसिल कर देंगे। कैंसिल किया तो कुछ नहीं बचा हमारे पास, क्या बचा, दो सौ पैंतीस डिवाइड बाय सात। अब देखिए जब हम इन सात को दो सौ पैंतीस से भाग करेंगे, जब इस सात को दो सौ पैंतीस से भाग करेंगे हम, क्योंकि सात तिया इक्कीस बच्चे तीन, बच सात तिया इक्कीस बचे दो भाई पच्चीस, फिर सात तिया इक्कीस लगाए दशमलव बचे इक्कीस, चार बचे सात चौक चार के आगे जीरो, चार, हम्म, सात पना पैंतीस, पैंतीस और फिर बचे पाँच, पैंतीस फिर बचे पाँच, सात सत्ते उनचास, सात सत्ते उनचास यानी कि सात, यानी कि लगभग कितना आया thirty, thirty six point fifth seven, thirty, thirty three point five seven, यानी कि तैंतीस पॉइंट पाँच सात, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, चौंतीस भी लिख सकते हैं, इसी को अप्रॉक्स में हम इसको तैंतीस पॉइंट एट सिक्स भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन सप्रोक्स मान हमारा ये माना जाएगा। ठीक है बच्चों, हो सकता है ऑब्जेक्टिव में, सॉरी ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन नहीं आने वाला है, शायद अगर आ जाए तो इनमें से कोई भी मान आपको दे सकता है, लेकिन आपको इतना सोच लेना है, उसके अप्रोक्स आंसर आपको देना है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको न्यूमेरिकल को करना है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम लोगों ने टॉप नाइन न्यूमेरिकल को कवर कर लिया है। अभी लगभग एक से दो वीडियो और आने वाले हैं, जिसमें अब आपके लिए आएंगे एकदम धमाकेदार न्यूमेरिकल वन टैप गुणांक को लेकर एकदम धमाकेदार धमाल मचाने वाले, जिसमें हम क्वथनांक, उन्नयन, अवनमन, उन्नयन, इन सारे चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो आज से आज तक हमने क्या किया, मोलरता हो गई, मोललता हो गई, सांद्रता प्रतिशतता हो गई और मोलरता हो गई, इस प्रकार के नॉर्मलता फार्मलता पे हमने न्यूमेरिकल कर लिए हैं, लगभग हर सूत्र के एक दो न्यूमेरिकल कर लिए, ठीक है। तो आपको I hope ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों में शेयर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको इस प्रकार से इसी प्रकार से वीडियो आपको मिलते रहते हैं हमारे इस चैनल पर लगातार रेगुलर, और आपकी तैयारी बेहतर ढंग से कराने की जिम्मेदारी भी मेरी है। तो आप लोग जुड़े रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।